hello student, कैसे हो? आज अपनी जो क्लास है budget expenditure की रहेगी। Budget expenditure से पहले ऑलरेडी मैंने दो video बना दी हैं आपके लिए, और उसमें मैंने फर्स्ट <clears throat> first video में मैंने बताया था आपके लिए कि अपने जो क्लास है वो चार भागों में डिवाइड होगी, फोर पार्ट्स में। फर्स्ट पार्ट था अपना, उसमें मैंने ऑब्जेक्टिव और उसका मीनिंग बताया था बजट का, government budget का। और सेकंड में अपन ने डिस्कस किया था बजट के कंपोनेंट्स, जो ऑलरेडी दोनों video मैंने इसके डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दी हैं, आप उसको जाके आप देख लेना। अगर इस चैनल पे आप नए हो बच्चों तो इस चैनल को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। आगे भी मैं इसे आपको इजी वे में, क्योंकि अपनी जो बुक है उसके हिसाब से आप पढ़ते हैं तो उसके अकॉर्डिंग तो अपने को पढ़ना ही है, लेकिन इसके साथ साथ में मैं आपके लिए जो बिल्कुल हो सके बिल्कुल इजी मटेरियल लेके आऊँ, जिससे आप उसको इजी लैंग्वेज में आप आराम से समझ सको और अच्छे से उसको अपने एग्ज़ाम के अंदर उसको नोट आउट कर सको। तो इसलिए मैं आज लेके आया हूँ अपना budget expenditure का टॉपिक, जो मैंने पिछली video में कहा था कि नेक्स्ट video में आपके लिए मैं budget expenditure का टॉपिक लेके आऊँगा। तो इसलिए आज जो स्टार्ट करते हैं अपना budget expenditure, ध्यान से सुनिएगा और हो सके तो साथ साथ अपने नोट बुक में लिखते चलें, जिसको आप अपने फ्यूचर में या अपने एग्ज़ाम के टाइम या नेक्स्ट video में कभी आप देखो तो इसको आराम से इजी वे में बिल्कुल समझ में आ जाए। और ज़्यादातर मैं फ्लो चार्ट बना के लेके आ रहा हूँ, जिसको आसानी से आप समझ में आ भी जाए और उसको बिल्कुल ही मिस ना हो, फॉरगेट ना हो अपने माइंड से। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो अपना फर्स्ट आता है बजट का expenditure. फर्स्ट अपन देखेंगे बजट का expenditure. बजट का expenditure होता क्या है? देखो, बजट रिसिप्ट में अपन ने देखा था कि बजट रिसिप्ट में ये देखती है गवर्नमेंट कि उसको इनकम कहाँ से रिसीव होती है, और लेकिन budget expenditure में ये कैलकुलेट किया जाता है, ये एस्टिमेट लगाया जाता है कि अपने को फ्यूचर में, मतलब कि फ्यूचर के लिए बजट होता है, उसमें कहाँ कहाँ अपन ऐसे सेक्टर में expenditure होगा जहाँ से अपने को इनकम मिलेगी, अपना इकोनॉमी डेवलप करेगी। तो budget expenditure के अंदर डिसाइड होता है। ठीक है, budget expenditure में वैसे बताऊं तो कहाँ से अपन मीनिंग समझ सकते हैं, उसकी meaning estimated expenditure of the government on its, इसका मतलब ये हुआ कि एस्टिमेट लगाया जाता है गवर्नमेंट का खर्चे के ऊपर, जो कहाँ कहाँ होता है, डेवलपमेंट करने के लिए और नॉन डेवलपमेंट प्लान भी होता है और नॉन प्लान प्रोग्राम। ऐसे प्रोग्राम पर खर्चे के लिए गवर्नमेंट expenditure करती है, एस्टिमेट लगाती है, जो डेवलपमेंट, जो इंडिया की डेवलपमेंट के लिए हो, और काफ़ी बार डेवलपमेंट नहीं भी होता लेकिन उसके ऊपर भी expenditure होता है। प्लान मतलब पहले से ही प्लान कर लिया जाता है प्रोग्राम कि ऐसे expenditure करना है, उसे भी बोलते हैं, और नॉन प्लान expenditure भी होता है। ठीक है, इसका मतलब अपन इजी वे में आप समझोगे तो क्या बोलोगे, Budget refer to estimated expenditure of the government, ठीक है। उसके बाद में on its development and non development programmes during the fiscal year, बस आप यही बोलोगे, ठीक है। इसके बाद टाइप्स ऑफ budget expenditure, इसमें था रिवेन्यू expenditure. देखो टू टाइप्स के budget expenditure होते हैं, ज़्यादातर दो ही टाइप्स के बताए जाते हैं। एक तो होता है रेवेन्यू expenditure और Capital expenditure. आपने पढ़ा भी होगा, बुक में भी देखा होगा आपने, उसमें अपने देखने को मिलेगा रेवेन्यू expenditure, कैपिटल और प्लान expenditure जो अपन आगे डिस्कस करेंगे, नॉन प्लान expenditure. लेकिन मैं आपको अभी से बता दूं कि जो डेवलपमेंट और नॉन डेवलपमेंट जो प्लान प्रोग्राम होते हैं वो ऑलरेडी किसके अंदर ही आते हैं, रेवेन्यू expenditure और Capital expenditure के अंदर ही, ठीक है। लेकिन अपन पहले अपन देखेंगे रेवेन्यू expenditure क्या होता है और Capital expenditure क्या होता है। तो अपन स्टार्ट करते हैं रेवेन्यू expenditure. देखो रेवेन्यू expenditure में देखो अपन ने पहले पढ़ा था रेवेन्यू इनकम, उसमें देखो ना ही एसेट अपनी, ना ही एसेट पे ऐसे कुछ इफेक्ट पड़ता था, ना ही लायबिलिटीज़ पे। लेकिन इस पे क्या होगा, जब रेवेन्यू होगा ना तो इस पे तो असर नहीं पड़ता, ना ही इफेक्ट पड़ता है एसेट पे, ना ही लायबिलिटीज़ पे, लेकिन कैपिटल पे इफेक्ट पड़ता है। तो देखो इसमें आपको मीनिंग याद कैसे करनी है, doesn't doesn't affect asset and liabilities. Revenue में क्या होता है, कोई भी ऐसा खर्चा, कोई भी ऐसी जो expenditure किए जाएं जो अपने एसेट पे भी इफेक्ट नहीं डालते और लायबिलिटीज़ पे भी, मतलब ना ही अपनी कोई कैपिटल इंक्रीज़ होती है, ना ही अपने कोई डिक्रीज़ होती है, मतलब लायबिलिटीज़ वगैरह भी कोई नहीं होती। तो doesn't create asset of the government और does not cause a reduction in liabilities of a government, मतलब कि गवर्नमेंट का कोई भी एसेट अपनी इंक्रीज़ नहीं होती और ना ही लायबिलिटीज़ क्रिएट होती है। बस इतना ही आपको समझना है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे अपन क्या था कि लायबिलिटीज़ भी गवर्नमेंट नहीं होती, doesn't create asset of government, don't cause reduction in liabilities of the government, बस इतना ही आपको याद रखना है। उसके बाद में देखो एग्जाम्पल के थ्रू ज़्यादा याद होता है ये चीज़। ज़्यादा याद कैसे होते हैं कि एग्जाम्पल क्या है रेवेन्यू expenditure का, जिससे अपनी एसेट भी कम नहीं होती, एसेट बढ़ती भी नहीं सॉरी, और उसके बाद में लायबिलिटीज़ भी कम नहीं होती है ना, मतलब कि एसेट पे भी इफेक्ट नहीं डालता और लायबिलिटीज़ पे भी, है ना। अब देखेंगे जैसे पेंशन, देखो पेंशन इसका एग्जाम्पल अच्छे से याद रखना, पेंशन हुई या सैलरीज वगैरह मिलती हैं, स्कॉलरशिप वगैरह के ऊपर जो खर्चा किया जाता है गवर्नमेंट का। देखो पेंशन जो अपने जो ओल्ड एज जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं, सैलरीज वगैरह मिलती हैं, वो गवर्नमेंट की क्या होती है, कहीं पेंशन देने से गवर्नमेंट को कुछ फ़ायदा होता है? नहीं होता, लेकिन वो भी expenditure में काउंट होता है जो कि रेवेन्यू expenditure होता है। इसमें सैलरीज मिली अपने को, सैलरी के बदले में अपन कोई कुछ थोड़ी ना देना है उनको बदले में, है ना। पेंशन मिलती है, वो बुज़ुर्ग लोग थोड़ी ना जाके वहाँ काम करते हैं, तो अपन क्या करेंगे, रेवेन्यू expenditure में इसको इंक्लूड करेंगे। कहीं अपने को देखो अच्छे नंबर मार्क्स हो जाते हैं, कुछ अच्छा, कुछ ऐसे मतलब कि स्कूल में या इंस्टीट्यूट में फर्स्ट पोजीशन पे आ जाते हैं तो वहाँ पे अपने को स्कॉलरशिप भी मिलनी स्टार्ट हो जाती है, है ना। कुछ एजुकेशन में अच्छे से फर्स्ट पोजीशन पे आ गए तो स्कॉलरशिप मिलनी स्टार्ट हो जाती है। तो ये सारे के सब कुछ इसके बदले में अपने को क्या कर, गवर्नमेंट क्या करती है, उसके बदले में रेवेन्यू expenditure होता है, उसमें गवर्नमेंट expenditure में शामिल हो जाता है। आगे इसमें चलेंगे कंटिन्यू। देखो create asset of the government, देखो ये वाला पार्ट था ना जो Capital expenditure का। देखो आपको रेवेन्यू expenditure में सिर्फ इतना ही ध्यान रखा है जो मैंने रेवेन्यू expenditure का मीनिंग बताया, जो कि एसेट पे इफेक्ट और लायबिलिटीज पे इफेक्ट नहीं करती। दूसरा अपन क्या देखेंगे, डजेंट क्रिएट एसेट और डजेंट कोज रिड्यूस, मतलब कि लायबिलिटीज़ को कम करने का भी कारण नहीं होता। लायबिलिटीज़ कैसे भाई, पेंशन मेरे कोई मांगता था पहले से? नहीं, ये तो अपना दायित्व है, बस वैसे सोशल वेलफेयर के लिए गवर्नमेंट खर्चा करती है, बस इतना ही आपको इसमें याद रखना रेवेन्यू expenditure में। एग्जाम्पल ज़्यादा याद रखना क्योंकि एग्जाम्पल से ही अपने को पॉइंट याद आता है, ठीक है, पेंशन और सैलरीज और स्कॉलरशिप। आगे देखते हैं Capital expenditure. देखो Capital expenditure में अपन क्या देखेंगे, नाम देखो इसमें मैंने पिछली वीडियो में कहा था, अगर आप अच्छे से मेरे साथ कंटिन्यू पूरी वीडियो देखेंगे तो गारंटी मेरी रहेगी कि आप बिल्कुल भी ऐसे नहीं समझोगे कि सर मेरी याद नहीं आया, कैसे क्या करना है, नहीं, आपको याद आएगा, गारंटी है मेरी इस चीज़ की। बस साथ साथ आप कंटिन्यू रीड करें। Capital expenditure में क्या होगा कि इसमें कैपिटल ऐड हुई है, और कैपिटल तब भी ऐड होती है तो अपन ने ये ध्यान आता है कि हाँ ये तो अपनी फिक्स कैपिटल होगी, जैसे कि land and building, other expenses होते हैं वो, जैसे कि कोई शेयर वगैरह खरीद लेते हैं ना, वो सारे किस में आते हैं, लोन वगैरह कैपिटल में आते हैं। देखो Capital expenditure क्या इफेक्ट डालती है, मैंने पहले कहा था Capital expenditure हरदम इफेक्ट डालेगी किस पे, एसेट और लायबिलिटीज़ पे, ठीक। Capital expenditure किस पे डालेगी, एसेट एंड लायबिलिटीज़ के ऊपर, ठीक। और रेवेन्यू में, में इसमें इफेक्ट नहीं था दोनों के ऊपर, और कैपिटल में दोनों के ऊपर इफेक्ट पड़ता है। इफेक्ट कैसे, देखो इफेक्ट पड़ना मतलब ये होता है या तो वो कम होंगी या वो ज़्यादा, मतलब कि या तो इंक्रीज होंगी या डिक्रीज होंगी, ठीक है, दोनों में एक काम होता है। लेकिन इसका मीनिंग में थोड़ा एग्जाम्पल के थ्रू और वैसे समझेंगे तो अपने और अच्छे समझ में आएगा। इसमें लिखा हुआ है creates an asset of the government. देखो create asset of the government, या तो ऐसा expenditure जो, जो बताओ आगे शाबाश, Capital expenditure क्रिएट एसेट। देखो सिंपल सी बात है कि कैपिटल मैंने क्या कहा था, या तो एसेट इंक्रीज होंगी या डिक्रीज होंगी। अपना एग्जांपल देखेंगे अच्छे से, अगर थोड़ा सा ऐसे भी लग रहा हो कि यार थोड़ा सा मिस हो रहा है मेरे दिमाग से, ओवरव्यू हो रहा है आपके दिमाग से, तो ये समझो ना, आगे आपको अच्छे से समझ में आता जाएगा, टेंशन मत लो, ठीक है। Create asset of the government, देखो एसेट की गवर्नमेंट की जो भी क्रिएट करेगी, एसेट गवर्नमेंट कैसे, देखो मैंने कहीं प्लांट खरीदा गवर्नमेंट, देखो मैं मेरे ऊपर लेके ले रहा हूँ, आप अपने ऊपर ले, आप गवर्नमेंट बन जाना, ठीक है, कुछ टाइम के लिए गवर्नमेंट बन जाना। और गवर्नमेंट क्या करती है भाई, एसेट खरीदेगी, कोई लैंड बिल्डिंग खरीदेगी तो कल क्या होगी, उसको पेमेंट करनी पड़ती है, लेकिन मेरी एसेट बढ़ जाती है। जैसे कि मैं कहीं लैंड खरीद लेता हूँ, गवर्नमेंट लैंड खरीद लेती है तो उसकी एसेट इंक्रीज हो जाती है। ये आपको दिमाग में बिठा लेना है अच्छे से। उसके second cause of the reduction liabilities, देखो या तो क्या हो रही है एसेट क्रिएट, या लाइबिलिटीज़ क्या हो रही है कम। देखो लाइबिलिटीज़ कम कैसे हुई, जैसे कल लोन, लोन आप समझते हो, लोन एक कैपिटल आता है ना, तो लोन्स का सबसे बड़ा एग्जांपल लेते हैं। देखो अपन किसी से लोन लेते हैं तो उसके बदले में अपने को पेमेंट करना होता है, होता है या नहीं होता है? ऐसे गवर्नमेंट का होता है, गवर्नमेंट भाई लोन लेती है दूसरे स्टेट से, दूसरे जो अदर कंट्रीज़ होती हैं, आईएमएफ होता है, वर्ल्ड बैंक होता है, है ना, इनसे जो वो लोन क्रिएट करती है, लेती है उनसे, तो उसके बदले में भाई लोन ऐसे तो है नहीं भाई फ्री में उनको वापस लेना ही नहीं है, है ना, लाइबिलिटीज़ तो क्रिएट करेगा भाई, कल को मांगे तो गा। अगर आपने किसी को उधार दे दिया तो उसके ऊपर लाइबिलिटीज़ क्रिएट हो गई कि वो आपको पेमेंट करेगा फ्यूचर में, चाहे कभी भी करो। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे कि Capital expenditure क्या करती है बेटा, कि अपनी रिड्यूस लाइबिलिटीज़ को रिड्यूस करती है, ठीक है। उसके आगे जो नेक्स्ट पॉइंट है, उसके आगे जो नेक्स्ट पॉइंट है वो अपन देखेंगे इसका एग्जाम्पल। देखो परचेज ऑफ द शेयर, सबसे पहले समझो अकाउंट्स के Commerce के स्टूडेंट समझोगे, टेंशन मतलब अदर Commerce के हो तो मैं समझा के ही रहूँगा, ये आप दिमाग से निकाल देना। Purchase of the share, first of all देखो परचेज ऑफ द शेयर, मैंने शेयर, शेयर मतलब कि क्या होता है, हिस्सेदारी, किसी भी कंपनी में हिस्सेदारी अपनाना, हिस्सेदारी लेना। जैसे कि मैं एग्जांपल लेता हूँ, कोई कंपनी है बड़ी, इंडियन ऑयल कंपनी है या अदर प्राइवेट कंपनी है जैसे H D F C bank है ना, इनमें क्या करता हूँ मैं उसका कुछ, जैसे उसने टोटल मार्केट में 500 करोड़ उसने लगा रखे हैं, तो मैं उसमें से कुछ परसेंट हिस्सा मैं बोल देता हूँ हाँ मैं भी इन्वेस्टमेंट करूँगा, तो इसका मतलब क्या हुआ, उसका शेयर मैं खरीद लूँगा और उसे उसके में पैसे कर दूँगा, मतलब उसमें पैसे लगा दूँगा और उसमें मेरी हिस्सेदारी बन जाएगी कि जो भी प्रॉफिट होगा, जो भी सरप्लस होगा, जो भी उन्हें जो गुडविल मिलेगी वो उसमें उसकी हिस्सेदारी बन जाती है, उसे बोलते हैं परचेज ऑफ शेयर, उसके शेयर कुछ खरीद लेना, ठीक है। उसके बाद में आगे देखेंगे अपन डैम्स और स्टील प्लांट, इसके ऊपर जो खर्चा करते हैं, उसके ऊपर जो खर्चा करते हैं वो अपनी होती है Capital expenditure. देखो डैम वगैरह बनाती है गवर्नमेंट, स्टील प्लांट्स जो भी कंपनी द्वारा जो स्टेबल किए जाते हैं, तो वो सारे क्या आते हैं अपने Capital expenditure. दूसरा रीपेमेंट ऑफ लोन, देखो लोन का आ गया ना, मैंने लोन लिया लोन लिया तो मेरी एसेट तो इंक्रीज हुई, लेकिन लोन पेमेंट करना क्या कर रहा है, वो अपनी लाइबिलिटीज क्रिएट करता है। मतलब आज मैंने लोन लिया था वो वापस करना, रीपेमेंट करना, वापस लोन करना अपनी Capital expenditure कहलाता है। इतनी आप ध्यान से समझ ले हो गया, अच्छे समझ में आ गया। उसके बाद में क्या है, अपना रीपेमेंट ऑफ लोन हो चुका। उसके बाद में देखेंगे development expenditure. Development expenditure purchase मैं फिर से एक बार बता देता हूँ आपको, मेरे को लग रहा है कि आपको डाउट है, पक्की बात है। देखो परचेज ऑफ शेयर फटाफट बताता हूँ मैं आपको। परचेज ऑफ शेयर, मैं किसी भी कंपनी का शेयर खरीदता हूँ तो उसके बदले मेरे को expenditure करना पड़ता है, लेकिन मेरी एसेट क्रिएट हो जाती है, मेरी हिस्सेदारी बन जाती है, फ्यूचर में इन्वेस्टमेंट हो जाता है, ठीक है। डैम्स वगैरह जो बनाती है उस पर कैपिटल क्या होती है अपनी, क्या होती है, इंक्रीज होती है, लेकिन expenditure होता है, खर्चा करेंगे तभी तो इंक्रीज होती है। उसके repayment of loan, repayment of loan, इसमें अपनी रीपेमेंट ऑफ लोन में क्या होता है, अपनी जो लोन होता है उसके अपन रीपेमेंट वापस कर देते हैं तो लाइबिलिटीज अपनी कम हो जाती है, ठीक है। आगे अपन देखते हैं डेवलपमेंट expenditure. देखो दो पॉइंट हो चुके, ठीक है, रेवेन्यू expenditure और Capital expenditure. आप देखेंगे डेवलपमेंट expenditure, सिंपल सा ये है कि डेवलपमेंट expenditure कौन से होते हैं, जो जैसे अपने हिंदी में आपने समझाऊँ मैं आपको नॉर्मल सी, जैसे कि जो भी अपने इकोनॉमिक डेवलपमेंट होते हैं और जो सोशल वेलफेयर के जो भी वर्क होते हैं उसके ऊपर जो खर्चा किया जाता है ना, उन्हें बोल देते हैं डेवलपमेंट expenditure, ठीक है। उस, उसको आप ध्यान रखोगे, उसमें अपन क्या लेते हैं डेवलपमेंट expenditure में कि economic and social development of the country, the development expenditure, ठीक है। नॉन डेवलपमेंट expenditure में क्या देखेंगे अपन, non development activities of the government. अरे जो भी expenditure जो नॉन डेवलपमेंट expenditure हो, जैसे कि क्या डेवलपमेंट expenditure के एग्जाम्पल क्या लोगे आप, जैसे कि एजुकेशन के ऊपर, डिफेंस के ऊपर लो वगैरह बनवाए गवर्नमेंट ने जो भी है ना, ये सारे क्या हैं डेवलपमेंट expenditure हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए और ट्रेवल के लिए जो भी सड़क वगैरह बनवाते हैं, है ना, वो सारे क्या हैं डेवलपमेंट expenditure. फ्यूचर में अपनी इकोनॉमी क्या होगी, डेवलप करेगी, तो वो सारे किस में आते हैं अपने expenditure में, डेवलपमेंट expenditure. याद रखना इन दोनों पॉइंट से अगला पॉइंट है ये, ठीक है। नॉन डेवलपमेंट expenditure में वो डेवलपमेंट expenditure जो कम इकोनॉमी को डेवलप नहीं करते हैं। इकोनॉमी को डेवलप कैसे नहीं करते हैं, जैसे कि कोई डिफेंस के गुड्स खरीद लिए, वो इकोनॉमी को थोड़ी ना डेवलप कर रहे हैं, है ना। और जो भी कर टैक्सेस वगैरह के ऊपर हो गया जो लोग, है ना, और जैसे इंटरेस्ट पे जो पेमेंट करते हैं लोन की, तो वो डेवलप थोड़ी ना कर रहे हैं, वो होते हैं नॉन डेवलपमेंट expenditure, है ना। जैसे लोन पे अपन ने लोन लिया, उसके बदले में अपन इंटरेस्ट वगैरह दे रहे हैं, है ना, तो वो क्या है अपने नॉन डेवलप expenditure, ठीक है।
इतना विश्वास है आपको इसमें अच्छे से समझ में आ गया, बिल्कुल राइट से। एग्जाम्पल ज़रूर याद रखना है। आगे देखते हैं नेक्स्ट अपना क्या है, प्लान expenditure और नॉन प्लान। ये भी आगे इसके टाइप्स ही हैं, ठीक है, प्लान और expenditure, non plan. Plan expenditure जो पहले से ही प्लान होते हैं सिंपल है, और नॉन प्लान जो पहले से प्लान नहीं होते। लिखना कैसे है आपको, plan expenditure accordance with the central plan of the country, health, education, transport. आप कहोगे सर पहले समझाया था वही सारे हैं, नहीं नहीं, इसमें क्या है प्लान expenditure मैंने ये बताए थे टाइप्स दो ही होते हैं, रेवेन्यू expenditure, Capital expenditure. लेकिन प्लान expenditure नॉन प्लान इसी में से पॉइंट बना दिए इन्होंने, ठीक है, प्लान और नॉन प्लान। देखो प्लान expenditure जैसे कि उनका पहले से प्लान होता है कि हेल्थ में इतना expenditure करना है, इतना बजट क्रिएट करना है, इतना बजट बनाना है, एजुकेशन के ऊपर आज इतना करेंगे, जैसे एजुकेशन पे अब कर रखा है ना निन्या जो 99 और 300 ऐसे कुछ लगभग है करोड़ रुपए उन्होंने खर्च कर रखे हैं, और ट्रांसपोर्ट के ऊपर अलग से खर्च है ना, तो ये सारे क्या है इन्होंने प्लान कर रखा था पहले से ही, है ना। और नॉन प्लान expenditure जो प्लान नहीं कर रखा था उसके ऊपर जो खर्चा करना, नॉन प्लान, अरे कल को क्या हो गया अर्थक्वेक, मतलब कि क्या हो जाए कि बाढ़ आ जाए या भूकंप आ जाए देश के अंदर, तो उसके लिए भी उन्होंने खर्चा करना पड़ता है, उनको खर्चा खर्चा जो expenditure होता है वो रखना पड़ता है, तो वो लोग क्या होते हैं नॉन प्लान expenditure होते हैं, ठीक है। ये आप ध्यान रखोगे इस चीज़ को। आगे अपन कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट क्लास में, जो अपना budget deficit का आएगा टॉपिक वो अपन स्टार्ट करेंगे। budget deficit में अपन देखेंगे नेक्स्ट क्लास में, इसके टाइप्स देखेंगे।
और video ये अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलो गाइज़, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.